नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम लोग यहाँ पर यूपीएससी एग्जामिनेशन के रिस्पेक्ट में paper one, G S paper one के रिस्पेक्ट में बात करने वाले हैं। That is about the women empowerment और सोशल इशू, जो आपके एसए के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आपके मेंस के पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट है। टॉपिक है जिसमें हम बात कर रहे हैं कि अगर ग्लोबल लेवल पे कुछ नेशंस पे अगर टेम्परेचर राइज हो रहा है तो उसके साथ साथ वुमेन्स पे domestic violence के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये इशू को डिटेल में समझेंगे कि क्या कारण है और किन किन रीजन्स के ऊपर इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के इस लेक्चर को। तो सबसे पहले आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि टेम्परेचर के बढ़ने के साथ साथ domestic violence के इंसिडेंट्स भी बढ़ सकते हैं। डेडली हीट वेव्स के सिनेरियो आज के टाइम पर पूरे ग्लोबल लेवल पे देखने को मिल रहे हैं, whether it is U S, whether it is Canada, European nations, जहाँ पे हीट वेव के कारण बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो रही है। लेकिन अब यहाँ पर एक नई चीज़ जो सामने आई है वो ये है कि domestic violence की संभावना बढ़ जाती है अगर टेम्परेचर राइज होता है, अगर हीट वेव्स आती हैं। ये क्लाइमेट क्राइसिस सबसे पहले जिनके ऊपर इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है वायलेंस के तौर पे, वो होंगी विमेंस। अब ये क्यों है और इसके पीछे का क्या रीज़न है, स्टडी क्या कह रही है, इसको समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक रिपोर्ट आई है जामा साइकेट्री के थ्रू, जिन्होंने ये कहा है कि हर साल अगर एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ेगा तो हर साल छह पॉइंट तीन परसेंट राइज होगा फिजिकल और सेक्सुअल domestic violence में, और जिसमें साउथ एशिया की तीन कंट्रीज सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं, इंडिया, नेपाल और साथ ही साथ पाकिस्तान। स्टडी ने ये भी कहा कि कुछ one lakh ninety four thousand girls और वुमेन्स हैं फिफ्टीन से फोर्टी नाइन इयर्स की एज में, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान और नेपाल मेन सेंट्रिक रीजन्स हैं जहां पर इमोशनल, फिजिकल और सेक्सुअल वायलेंस के चांसेस बढ़ सकते हैं। ये प्रोबेबिलिटी है, मतलब एक संभावना है कि ऐसा हो सकता है। हर डिग्री इंक्रीज अगर होगा टेम्परेचर तो एट परसेंट राइज होगा फिजिकल वायलेंस में और seven percent seven point three percent rise होगा सेक्सुअल वायलेंस में। ये countries world over extreme temperatures की ग्रिप में है, हीट वेव्स है, वर्ल्ड ओवर ही हमें हीट वेव्स देखने को मिल रही है, बट यहाँ पर इन तीन नेशंस पे इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ी मात्रा में देखने को मिल सकता है। तो देखिए, एक तो इशू आ गया कि टेम्परेचर के रिस्पेक्ट में क्या वुमेन्स पे इम्पैक्ट आएगा, और कहीं ना कहीं दूसरा एजेंडा ये भी है कि क्या वुमेन सेफ है। अक्सर ही ये क्वेश्चन आता है कि इंडिया में वुमेन राइट्स, वुमेन के इश्यूज, उनके एम्पावरमेंट के लिए क्या करा जा रहा है, और अब एक नया मुद्दा हमारे सामने उठकर आ रहा है। सो इंडिया कि अगर हम लोग बात करें तो कुछ पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर राइज देखने को मिला है। अगर हम लोग देखें इसमें अप टू पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तो है टेम्परेचर बढ़ चुका है। बहुत सारी हीट रिलेटेड डेथ्स हुई हैं। ऐसी ऐसी सिमिलरली यूरोपियन नेशंस में जो मेडिटेरियन बेल्ट है वहाँ पर भी इस ईयर अप्रैल में बहुत बड़ी मात्रा में टेम्परेचर राइज हुआ। टेक्सास यू एस के अंदर भी डेडली हीट वेव्स चली छियालीस डिग्री सेल्सियस तक। चाइना में नदर्न रीजन्स के अंदर चाइनीज़ गवर्नमेंट ने अपने यहाँ के लोगों को बोला है कि आप घरों के अंदर रहिए, इंडोर्स रहिए, क्योंकि टेम्परेचर बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ता चला जा रहा है। एक्सट्रीम हीट वेव्स का इम्पैक्ट किन किन चीज़ों पे और हो सकता है? It can lead to crop failure, buckle infrastructure, it will even deplete the economy. लोग अगर घर के अंदर बंद होंगे, वो काम पे नहीं जा पाएंगे, तो डेफिनेटली बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होंगे जो फैमिली क्राइसिस भी लेकर आएंगे, जिसका इम्पैक्ट वायलेंस हो सकती है वीकर सेक्स के ऊपर, वुमेन्स के ऊपर। रिसर्चर्स इस चीज़ के बारे में बात करें कि अगर हीट रिलेटेड इंक्रीज होता है तो वायलेंस भी across the income groups increase हो सकती है, and the largest increases were among the lower income and the rural household. Women's जो lower section, lower income households में या रूरल हाउस होल्ड्स में है, वो अल्टीमेट सफरर है, तो उनके ऊपर ऐसी वायलेंस की जो संभावना है वो और ज़्यादा बढ़ सकती है। सोशल इकोनॉमिक फैक्टर्स भी हैं। अगर ह्यूमन बॉडी पे इसका इम्पैक्ट आएगा तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट स्ट्रेस होगा, lower inhibitions, increase aggression and exacerbate mental illness, जिसका कहीं ना कहीं वुमेन्स के ऊपर इसका इम्पैक्ट दबाव देखने को मिल सकता है। रिसर्चर्स के हिसाब से इस हीट एक्सपोजर से एड्रेनलिन रश हो सकता है, एक्टिवेट कर सकता है ये अग्रेशन को, ब्रेन एरियाज को एक्टिवेट कर सकता है जो इमोशन को रेगुलेट करते हैं, एंड इसका इम्पैक्ट डेफिनेटली वुमेन्स के ऊपर आ सकता है। सो, बहुत सी कंट्रीज़ हैं जो डेथ रेट तो काउंट कर लेती हैं हीट रिलेटेड इलनेस से जब भी हीट वेव्स आती हैं, बट क्या वो इस टेम्परेचर राइज से वुमेन्स के ऊपर जो domestic violence हो रही है उसको काउंटर कर पाएंगी? बहुत ही एडवर्स इम्पैक्ट्स हैं जो यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे, एंड बहुत से ऐसे इम्पैक्ट्स हैं जिसकी वजह से हीट वेव से लोगों की जानें चली जाती हैं, बट क्या ये इम्पैक्ट जो वुमेन्स पे करने वाला है टेम्परेचर के बढ़ने से, क्या उस चीज़ को मॉनिटर करने के लिए गवर्नमेंट के पास कोई मेजर्स हैं? तो यहाँ पे एक स्टडी के हिसाब से जो ट्रू पब्लिक हेल्थ है, जो क्लाइमेट चेंज को स्टडी कर रही है, वो हेल्थ रिस्क को तो स्टडी कर सकती है, लेकिन इस वायलेंस को, domestic violence को काउंटर करना उनके लिए मुश्किल है। हीट वेव्स सिर्फ और सिर्फ ह्यूमंस की बॉडी के ऊपर मेंटल इलनेस, एंजाइटी और पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर्स ही नहीं, बल्कि बहुत बड़ी मात्रा में वुमेन्स के ऊपर भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। एंड स्पेसिफिकली इसमें जो टारगेटेड वुमेन्स हो सकती हैं वो हो सकती हैं लोअर सेक्शन या लोअर इनकम ग्रुप की वुमेन्स। तो स्टूडेंट्स, ये हम लोगों ने आज यहाँ पे इस इशू को समझा है कि कैसे कभी हम सोच भी नहीं सकते शायद कि टेम्परेचर इंक्रीज होने से domestic violence का क्या रिलेशन है, बट सोशल इशू के पेपर के अंदर आपसे डेफिनेटली इस तरीके का कोई क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, जहाँ पे आप इन पॉइंट्स को रख सकते हैं, अपने एसे के पेपर्स में भी इसको रख सकते हैं।
सो, इसी के साथ आपके लिए आज फर्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर आ रहा है वो क्या है कि आपको इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन uh, है माउंटेन्स के रिस्पेक्ट में। पहला स्टेटमेंट है कि ब्लॉक माउंटेन्स को क्रिएट करा जाता है when large areas are broken and displaced vertically. दूसरा है the uplifted blocks are termed as graben and जो लोअर्ड ब्लॉक्स हैं उनको हॉर्स्ट कहते हैं। और जो अरावली रेंज है इंडिया में is one of the oldest block mountain systems in the world. So इसमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, do remember, ये आपको बताना है। One only, one and two, two and three and one and three. So इसके बारे में हमें ज़रूर बताइएगा, कमेंट सेक्शन में अपना आंसर ज़रूर दीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग किसी नए मुद्दे के साथ मिलेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे और भी रेगुलर अपडेट्स के लिए जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं, बेनिफिशियल होने वाले हैं। ऐसे फैक्ट्स के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी पता चलेंगे और साथ ही साथ आपके एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी इंटरेस्टिंग तरीके से हो पाएगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ और टॉपिक के साथ। Till then keep studying. Thank you so much.